दोस्तों, आज 18 जुलाई 2022 को नेल्को लिमिटेड के क्वार्टर वन के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। ये इस कंपनी का कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं एक्सेप्ट अर्निंग पर शेयर। मैं आपको फिगर्स को करोड़ में कन्वर्ट कर बताऊंगा। Q1 में इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस इक्यासी करोड़ अड़सठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये इकहत्तर करोड़ उनहत्तर लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये पचपन करोड़ दस लाख था। तो इनकम फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 48% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 14% बढ़ा है। Q1 में टोटल इनकम इक्यासी करोड़ संतानवे लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में तिहत्तर करोड़ तेईस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये छप्पन करोड़ बासठ लाख था। तो टोटल इनकम में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 45% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग 12% बढ़ा है। Q1 में इस कंपनी का एबिटा मतलब earning before interest tax depreciation and amortisation पंद्रह करोड़ तैंतीस लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये चौदह करोड़ तेईस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये तेरह करोड़ पैंसठ लाख था। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 12.3% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 7.73% बढ़ा है। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो अच्छी खासी बढ़त दिख रही है। Q1 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स छः करोड़ सड़सठ लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये पाँच करोड़ तेईस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये छः करोड़ बारह लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 9% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये साढ़े सत्ताईस परसेंट बढ़ा है। Q1 में नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चार करोड़ बहत्तर लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये तीन करोड़ तीन लाख था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये चार करोड़ अड़तीस लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 7.76% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 55.8% बढ़ा है। Q1 में अर्निंग पर शेयर दो रुपये सात पैसे है, जो प्रीवियस क्वार्टर में एक रुपये तैंतीस पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q1 में ये एक रुपये बिरानवे पैसे था। तो अर्निंग पर शेयर में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 7.8% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 55.6% बढ़ा है। हम लोगों ने तो ये देख लिया कि एबिटा ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़ा है, लेकिन अगर हम लोग एबिटा के मार्जिन को देखें तो क्वार्टर वन में एबिटा का मार्जिन 19% है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये 20% था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर वन में ये 25% था। तो यहाँ एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है, लेकिन क्वार्टर बेसिस पर आप इसे स्टेबल भी समझ सकते हैं क्योंकि यह मात्र 1% की गिरावट है।
तो दोस्तों, हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, EBITDA, PAT, EPS इन सभी में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़त हुई है। लेकिन इस कंपनी के एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर थोड़ी गिरावट है। लेकिन मुझे इस कंपनी के रिजल्ट ठीक ठाक ही लग रहे हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।